Hello everyone, welcome to our Nav Bharti परिवार। आज हम kingdom plantae के बारे में पढ़ेंगे। तो let's start with its general characteristics. तो अगर हम इसके जनरल कैरेक्टरिस्टिक्स की बात करें kingdom plantae की, तो ये मल्टी सेलुलर ऑर्गेनिजम्स होते हैं। It means ये जो ऑर्गेनिज्म होते हैं वो मोर देन वन सेल से बने हुए होते हैं। ये यूकैरियोट्स होते हैं। यूकैरियोट्स और प्रोकैरियोट्स दो टाइप के ऑर्गेनिजम्स होते हैं। यूकैरियोट्स जो होते हैं वो एडवांस टाइप के होते हैं, प्रोकैरियोट्स जो होते हैं वो प्रिमिटिव टाइप के होते हैं। यूकैरियोट्स जो होते हैं इनकी न्यूक्लियर न्यूक्लियस के ऊपर न्यूक्लियर मेम्ब्रेन होती है, प्रोकैरियोट्स में न्यूक्लियर मेम्ब्रेन एब्सेंट होती है। यूकैरियोट्स के सेल ऑर्गेनल्स जो हैं मेम्ब्रेन बाउंड होते हैं, प्रोकैरियोट्स के जो सेल ऑर्गेनल्स होते हैं ये मेम्ब्रेन बाउंड नहीं होते हैं। इसी के साथ नेक्स्ट जो कैरेक्टरिस्टिक है वो है ये फोटोसिंथेटिक होते हैं, यानी कि ये इनके अंदर एक ग्रीन कलर का पिगमेंट होता है जिसे हम क्लोरोफिल बोलते हैं, और ये जो क्लोरोफिल होता है वो रिस्पॉन्सिबल होता है फोटोसिंथेसिस के लिए। It means this green color pigment which is known as chlorophyll is responsible for the making of photosynthesis. ठीक है, इसके बाद अगर हम बात करें तो प्लांट सेल के अंदर सेल वॉल जो है वो प्रेजेंट होती है, एनिमल सेल में सेल वॉल जो है वो एब्सेंट होती है। आउटर मोस्ट जो लेयर होती है उसे हम सेल वॉल बोलते हैं, इसे सेल एनवलप भी बोल सकते हैं। ये प्लांट्स के अंदर प्रेजेंट होती है बट एनिमल्स के अंदर सेल वॉल जो है एब्सेंट होती है। ये, ये वो कैरेक्टर है जिसमें जिसके बेसिस पे हम प्लांट और एनिमल सेल को डिफ्रेंशिएट कर सकते हैं। इसी के साथ क्लासिफिकेशन की अगर बात करें हम, तो जो क्लासिफिकेशन होता है इसका वो दो बेस दो कैरेक्टरिस्टिक्स के बेसिस के ऊपर डिफ्रेंशिएट होता है, क्लासिफाई होता है कि it is based on their structure and means of reproduction, यानी स्ट्रक्चर और रिप्रोडक्शन के बेस पे इसका क्लासिफिकेशन होता है। ये दो टाइप के इसके प्लांट्स होते हैं, non vascular plants and vascular plants. Jin plants के अंदर वेस्कुलर बंडल्स प्रेजेंट होते हैं वो वेस्कुलर प्लांट्स होते हैं, और जिनके अंदर वेस्कुलर बंडल जो है एब्सेंट होता है वो नॉन वेस्कुलर प्लांट्स होते हैं। वेस्कुलर बंडल वो होता है जिसके अंदर जाइलम फ्लोएम प्रेजेंट होते हैं, जो कि रिस्पॉन्सिबल होते हैं प्लांट को सपोर्ट में देने के लिए और फूड और वाटर के ट्रांसपोर्टेशन के लिए। फूड वाटर के प्लांट के अंदर जो वाटर और फूड जो है पूरे प्लांट में के सभी पार्ट्स में जो ट्रांसपोर्ट होता है वो वेस्कुलर प्लांट्स वेस्कुलर बंडल की वजह से ही होता है।
तो नेक्स्ट अगर हम बात करें नॉन वेस्कुलर प्लांट्स के लिए तो इनके अंदर किसी भी तरह के स्पेशलाइज्ड टिश्यू नहीं होते हैं, जैसे कि मैंने बताया ना ही जाइलम होता है ना फ्लोएम होता है, जो कि ट्रांसपोर्ट करें वाटर को और फूड को और सपोर्ट करें प्लांट को। अगर इसके एग्जांपल्स की बात करें तो algae live in water and have very few specialised cell types. Simple plants होते हैं ये, इनकी जो सेल होती है वो बहुत ज़्यादा स्पेशलाइज्ड नहीं होती है और ये वाटर के अंदर जो है सर्वाइव करते हैं। Have few specialised cell types होती हैं, ठीक है, इसलिए इसे सिंपल प्लांट्स बोलते हैं। ब्रायोफाइट जो हैं वो लैंड पर रहते हैं और उसके बावजूद भी इनके अंदर वेस्कुलर सिस्टम जो है वो नहीं पाया जाता है। ये दोनों जो हैं वो एक्वेटिक एनवायरनमेंट की ज़रूरत होती है इन दोनों को रिप्रोडक्शन के लिए। अगर बात करें जाए इनके रिप्रोडक्शन की तो रिप्रोडक्शन के लिए इन्हें एक्वेटिक एनवायरनमेंट की ज़रूरत पड़ती है। अगर एक्वेटिक एनवायरनमेंट की ज़रूरत पड़ रही है तो उनका स्पर्म जो होता है मेल का वो स्विंग करके एग तक पहुंचता है, तभी जो है स्पर्म का फ्यूजन होके एग के साथ में जाइगोट का फॉर्मेशन करता है। अगर इसमें एल्गी की आगे फर्दर बात करी जाए तो एल्गी जो क्लासिफाइड हुई है वो उसके पिगमेंट जो इनके अंदर प्रेजेंट होते हैं, फोटोसिंथेसिस के जो पिगमेंट प्रेजेंट होते हैं उनके बेसिस पर उनको क्लासीफाई थ्री टाइप में किया है। पहला है रेड एल्गी, दूसरा है ग्रीन एल्गी, थर्ड है ब्राउन एल्गी। यहाँ आप देख रहे हो ये है रेड एल्गी, ये है ब्राउन एल्गी, ये है ग्रीन एल्गी। रेड एल्गी के अंदर रेड पिगमेंट पाया जाता है, ब्राउन एल्गी के अंदर ब्राउन पिगमेंट पाया जाता है, ग्रीन एल्गी के अंदर ग्रीन कलर का पिगमेंट पाया जाता है। और तीनों ही पिगमेंट जो हैं वो फोटोसिंथेसिस में रिस्पॉन्सिबल होते हैं। तो चलो आओ इनको, इनको एक एक करके स्टडी करते हैं हम लोग। रेड एल्गी, रेड एल्गी जो होता है इसमें रेडिश पिगमेंट होता है जिसको फाइकोबिलिन्स बोलते हैं। इनमें याद रखना इनके पिगमेंट्स का नाम है अलग अलग, रेड को अलग बोलते हैं, ब्राउन को अलग बोलते हैं, तो रेड को फाइकोबिलिन्स बोलते हैं, ठीक है। द पिगमेंट अपीयर रेड, ये जो है रेड दिखता है बट एब्जॉर्ब जो है वो ब्लू लाइट को करता है, ठीक है, क्योंकि जो ब्लू लाइट होती है वो वाटर के अंदर भी पेनिट्रेट करके इसके फोटोसिंथेसिस में हेल्प करती है, क्योंकि रेड एल्गी जो है मोस्टली वाटर के अंदर समझ मोस्टली सारी की सारी एल्गी वाटर में ही प्रेजेंट होती हैं जो कि सरफेस पर अटैच रहती हैं। दैट्स वाई ये जो ब्लू कलर होता है वो इजीली पेनिट्रेट करके इनकी फोटोसिंथेसिस में हेल्प करता है। अगर इनके स्ट्रक्चर की बात करें तो कुछ जो हैं वो सिंगल सेल्ड होती हैं, कुछ में जो है फिलामेंट्स प्रेजेंट होते हैं, फिलामेंटस होती हैं, यानी फिलामेंट जो कि एक जगह से दूसरी जगह मूव करने के लिए हेयर लाइक स्ट्रक्चर होता है। कुछ जो है वो ब्रांचिंग स्ट्रक्चर होता है, जैसे ये देख रहे हो आप, ये रहा ब्रांचिंग स्ट्रक्चर इनमें पाया जाता है। कुछ जो है ब्रॉड प्लेट लाइक स्ट्रक्चर होता है।
Broad flat plate like structure होता है जो ये आप देख रहे हो इधर। अगर हैबिटेट की बात करें रेड एल्गी की तो ये मोस्टली मेराइन होते हैं, कुछ जो हैं वो फ्रेश वाटर में होते हैं। जो ज़्यादातर जो हैं ये सरफेस पे अटैच रह के सर्वाइव करना पसंद करते हैं और common on coral reefs. Brown algae जो होती हैं ये ब्राउन कलर का पिगमेंट कंटेन करती हैं, इसे फिकोजेंथिन भी बोलते हैं। ठीक है, अगर ब्राउन एल्गी के स्ट्रक्चर की बात करें तो largest and most complex algae होती है, सबसे बड़ी और कॉम्प्लेक्स इसका स्ट्रक्चर होता है इस एल्गी का। यहाँ पे आप देख ही रहे हो डिफरेंट डिफरेंट टाइप की ब्राउन एल्गी हैं। ठीक है, नो यूनिसेलुलर और कॉलोनियल फॉर्म, ना ही तो कोई यूनिसेलुलर फॉर्म करते हैं ना ही कोई कॉलोनी कॉलोनियल फॉर्म करते हैं। Range from microscopic filament to capped in excess of 70. Many have holdfast, air bladders, stipes, blades. Habitat of brown algae. अगर ब्राउन एल्गी की बात करें कि ये कहाँ का रहना पसंद करते हैं तो cool shallow water along the sea coast. Sea coast जो होते हैं वहाँ पे जो ठंडा पानी होता है उसमें ये रहना पसंद करते हैं। मोस्टली ग्रो अटैच, ये अटैच एक दूसरे के साथ अटैच होके ही ग्रो करते हैं। यहाँ पे आप स्ट्रक्चर देख सकते हो, ये इनके स्ट्रक्चर हैं। ग्रीन एल्गी जो होती हैं ये लैंड लैंड जो प्लांट होते हैं उन्हीं की तरह पिगमेंट को कंटेन करके रखती हैं। इनके अंदर chlorophyll A and chlorophyll B and some carotenoids present होते हैं। स्ट्रक्चर ऑफ ग्रीन एल्गी, अगर ग्रीन एल्गी के स्ट्रक्चर की बात करी जाए तो कुछ जो हैं वो यूनिसेलुलर होते हैं, कुछ जो हैं फिलामेंटस होते हैं, कुछ जो हैं कॉलोनियल स्फेयर्स और ब्रॉड होते हैं और कुछ फ्लैट शीट्स की तरह होते हैं। यहाँ पे अलग-अलग नाम दे रखे हैं, अल्वा, वॉलवॉक्स, यूरोथ्रिक्स, ये सब क्या हैं, ये हैं हमारी ग्रीन एल्गी के नाम हैं। ठीक है, small and simple compare to red and brown algae. Red और ब्राउन एल्गी के कंपैरिजन में स्मॉल होते हैं और सिंपल होते हैं। ये क्लाइमेडोमोनास, वॉलवॉक्स, यूलोथ्रिक्स, ठीक है, ये सब जो हैं ये टाइप है ग्रीन एल्गी के। हाइड्रोडिक्टॉइन, अल्वा।
अगर ग्रीन एल्गी की बात करी जाए कि ग्रीन एल्गी कहाँ कहाँ प्रेजेंट होती है, तो फ्रेश वाटर और मरीन वाटर में ये सबसे ज़्यादा पाई जाती है। Most numerous type of algae जो हैं वो evidence suggest that some type of green algae were the ancestor to land plants. Land plants के ये एंसेस्टर्स कहलाते हैं। ह्यूमंस एल्गी को किस तरीके से यूज़ करते हैं? अगर की तरह यूज़ करते हैं, टूथपेस्ट टूथपेस्ट की तरह यूज़ करते हैं, डिओड्रेंट यानी कि जो परफ्यूम वगैरह हम यूज़ करते हैं उसमें, algae and ingredient in ice cream that help prevent the formation of ice crystals नहीं बनने देती है। एल्गी जो आइसक्रीम्स में हेल्प होती है ताकि आइस क्रिस्टल जो है नहीं बन पाए। सुशी, हैंड लोशंस में, pudding, candles and ice cream all use red algae for smoother texture. Smooth texture जो होता है all because of red algae की वजह से होता है। ये सारे ह्यूमंस जो हैं एल्गी को यूज़ करते हैं इकोनॉमिकल यूज़ की तरह। Life on land, remember what all plants need to do. Obtain water, sunlight and CO2 for photosynthesis. Water और सनलाइट और कार्बन डाइऑक्साइड को यूज़ करके वो फोटोसिंथेसिस का फॉर्मेशन करते हैं। Obtain oxygen and mineral for cellular respiration. Get gametes together for reproduction. ठीक है ना, गैमेट्स को एक साथ, गैमेट्स की ज़रूरत होती है इन्हें रिप्रोडक्शन करने के लिए, फीमेल और मेल गैमेट्स की ज़रूरत होती है। As plants made their evolutionary journey onto land, they needed to protect themselves from drying out. अपने आप को बचा के रखते हैं ताकि वो सूख ना जाएं। Hold themselves in place and upright to collect sunlight. Find alternative to water based reproduction. ठीक है ना, अल्टरनेट ढूंढते हैं वाटर बेस्ड रिप्रोडक्शन के लिए। Fertilization of eggs by sperm. Adaptation to life on land. अगर एडप्टेशन की बात करी जाए तो एडप्टेशन किस तरीके से होगा लैंड पे? रूट्स ऑब्टेन वाटर, रूट्स जो है वो वाटर ऑब्टेन करती हैं। Xylem to transport water, xylem जो है वाटर ट्रांसपोर्टेशन के लिए होती हैं। फ्लोएम टू ट्रांसपोर्ट फूड और minerals. Leaves to collect sunlight. Cuticle waxy coating, waxy coating होती है to prevent water loss. Stomata leaf opening होती है, यानी कि स्मॉल स्मॉल पोर्स होते हैं लीफ के अंदर जो कि गैसेस एक्सचेंज के लिए और ट्रांसपिरेशन के लिए रिस्पॉन्सिबल होती हैं। ठीक है, flowers cones to transport sperm to egg without water, without water के स्पर्म जो है वो एग तक जाके फ्यूज होके किस तरीके से जायगोट बना के आगे फर्दर रिप्रोडक्शन के प्रोसेस में हेल्पफुल होते हैं। Seed to disperse offsprings. ठीक है, Primitive land plants, non vascular जो होते हैं वो प्रिमिटिव टाइप के होते हैं, जो कि फाइलम ब्रायोफाइटा में आते हैं। ब्रायोफाइटा जो होते हैं वो नॉन वेस्कुलर प्लांट्स होते हैं। इट मीन्स इनके अंदर किसी भी तरीके का वेस्कुलर सिस्टम प्रेजेंट नहीं होता है, यानी कि जाइलम, फ्लोएम, फूड और वाटर का ट्रांसपोर्टेशन इनके अंदर नहीं होता है। ये स्मॉल होते हैं, लो लो ग्रोइंग होते हैं, कम ग्रो करते हैं क्योंकि इनके अंदर वेस्कुलर सिस्टम पाया नहीं जाता है। Require water for sexual reproduction. Sexual reproduction के लिए वाटर की ज़रूरत होती है। जो स्पर्म होता है वो स्विंग करके एग तक वाटर के थ्रू पहुंचता है, यानी water is the agent for the reproduction of bryophytes. Have alternation of generation with gametophytes, यानी कि ऑल्टरनेशन ऑफ जनरेशन होता है with gametophyte, gamete reproducing stage most obvious. ठीक है, ये मैंने आपको गैमेटोफाइट और ऑल्टरनेशन ऑफ जनरेशन आपको मैंने चैप्टर नंबर उसमें पढ़ा दिया था फर्स्ट में, तो उसमें मैंने आपको पढ़ाया था कि ऑल्टरनेशन ऑफ जनरेशन क्या होता है। Have rhizoid instead of root for anchoring plant. Example, इसके जो एग्जाम्पल होते हैं मॉस, लिवरवॉर्ट्स, हॉर्नवॉर्ट्स, ये सब इसके एग्जाम्पल्स होते हैं। अगर ब्रायोफाइट्स के हैबिटेट की बात आए तो ये टेरेस्ट्रियल होते हैं, यानी कि लैंड पर भी रहना पसंद करते हैं। ये मस्ट बी नियर और इन वाटर, ठीक है, पानी के पास और पानी के अंदर भी रहना ये सर्वाइव करते हैं। मॉइस्ट शेडी एरियाज में ये बहुत इजीली ग्रो करते हैं। वेस्कुलर प्लांट्स में अगर बात करें तो फ्लाइम ट्रैकियोफाइटा आ जाता है। ये कॉम्प्लेक्स प्लांट्स होते हैं, इनके अंदर वेस्कुलर टिश्यू पाया जाता है जो कि फूड और वाटर के ट्रांसपोर्टेशन के लिए रिस्पॉन्सिबल होता है। इनके अंदर ट्रू रूट्स, स्टेम, लीव्स होती हैं, इसलिए ये छोटी हाइट के नहीं होते, काफ़ी बड़ी बड़ी हाइट के होते हैं। All have alternation of generation with the sporophyte. वहाँ पे ऑल्टरनेशन ऑफ जनरेशन गैमेटोफाइट के साथ में था, यहाँ पे स्पोरोफाइट यानी स्पोर प्रोड्यूसिंग स्टेज के साथ में होता है। Seedless vascular plants, lower vascular plants जो होते हैं वो सीडलेस होते हैं। All have small slender roots which grow from an undergrowing rhizomes creeping stems. Extensive spread of sporophyte generation from vegetative propagation from rhizome. Still must have water for sexual reproduction.
वाटर की, ये वाटर की हेल्प लेते हैं सेक्सुअल रिप्रोडक्शन के लिए। एग्जाम्पल्स में आ जाएंगे ferns, club mosses and horsetail. ये सभी के सभी एग्जाम्पल्स हैं सीडलेस वेस्कुलर प्लांट्स की, जो कि लोअर वेस्कुलर प्लांट्स भी जिन्हें बोलते हैं। Seed plants independent of water for reproduction, gymnosperm sperms, angiosperms. यानी कि सीड प्लांट्स जो होते हैं वो टू टाइप्स के होते हैं, जिम्नोस्पर्म और एंजियोस्पर्म्स। जिम्नोस्पर्म्स कौन से होते हैं? जिम्नोस्पर्म्स मीन नेक, ने, नेकेड सीड, यानी कि जिनको, जिनके जो सीड कोट जो है उनमें प्रेजेंट नहीं होता है, because the seeds are on scale of cones rather than surrounded by fruits. ठीक है, produce cones which carry genetic information from male to female. Gametophytes are contained within the body of the sporophyte instead of separate forms like in lower plants. Separated नहीं होते, स्पोरोफाइट्स के अंदर ही इनके गैमेटोफाइट्स जो हैं प्रेजेंट होते हैं, जैसे कि लोअर प्लांट्स के अंदर प्रेजेंट होते हैं। एग्जाम्पल्स देखें तो cycads, conifers, pines, firs and cedars, ये all are the example of gymno, gymnosperm. Angiosperms flowering plants होते हैं। Flower attract insect with bright colours for the pollination. Seeds are contained within an ovary. Ovary के अंदर जो है वो सीड्स होती हैं, सीड्स जो है वो फर्दर फ्रूट्स बनाती हैं, which aids in the dispersal of offsprings. Life cycle similar to gymnosperms की तरह ही इसकी लाइफ साइकिल होती है। तो ये जो है ये kingdom plantae का जो है एक पूरा ओवरव्यू हो गया है। इसी के साथ मैं इस वीडियो को क्लोज़ करती हूँ। So thank you for watching my video.